नमस्ते everyone and welcome to live your life with Seema. स्वागत है आप सबको मेरे चैनल में एक बार फिर से। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सबको मेरे परिवार की तरफ से और मेरी तरफ से हैप्पी होली। और फ्रेंड्स एक्चुअली आज जो है मैं ये वीडियो बहुत जल्दी में बना रही हूँ क्योंकि आज मैं जाने वाली हूँ मेरे होम टाउन देहरादून। तो बस थोड़ा सा ही टाइम था मेरे पास, तो मैंने सोचा जल्दी से एक requested video थी उसे बना दे रही थी, उसे पोस्ट कर देती हूँ, तो मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा क्योंकि अब मैं जा रही हूँ देहरादून। तो बस थोड़े ही देर में मुझे यहाँ से निकलना है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो मेरे DIY जो सिटिंग एरिया मैंने बनाया था उसमें मैंने एक moneyplant जो है लगाया था, तो वो कुछ इस तरह से गमले में था, तो उसी के लिए मैंने ये बनाया है। तो मुझे कुछ सब्सक्राइबर्स ने रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ मैम हमें बता दीजिए ये moneyplant आपने इस तरह से कैसे बनाया है। तो आज मैं जल्दी से वही बताने जा रही हूँ कि किस तरह से ये moneyplant मैंने बनाया था। तो आप भी चाहें तो अपने घर में इस तरह से बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको जो है मनी प्लांट्स लेने हैं अपने घर पे। तो बहुत ज़्यादा moneyplant की ज़रूरत नहीं होती है। मैंने जब इतना सा था moneyplant mummy ने मुझे ला के दिया था, इसी से ही मैंने काफ़ी सारे बना लिया था। तो ये देखिए इस तरह से जब आप एक लंबी सी एक बेल होती है, आप कहीं पे भी देखते होंगे, तो इसको आपको इस तरह से कट कर लेना है। ये जो इसका ये वाला पार्ट होता है आप देख पा रहे होंगे, इसको हमें यहाँ से कट करना है। ये माइनस आना चाहिए साइड में, ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरह से माइनस का निशान थोड़ा सा लास्ट में बनना चाहिए। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से आपको काफ़ी सारे जो हैं कट कर लेने हैं। और आपको क्या करना है, इन सबको कट करके इतना भी होगा ना तो चलेगा, मतलब आपको 8-10 पत्ते बहुत होते हैं, बट उसके नीचे इस तरह से जड़ होनी चाहिए। ये आप देख पा रहे होंगे छोटी छोटी जड़ें होती हैं इनमें, ब्राउन ब्राउन कलर की, ये होनी चाहिए। और इसको आपको कांच के ग्लास में या किसी भी चीज़ में आप इसको डुबो के कम से कम 15 दिन तक रहने दीजिए। तो इसे जो है मैंने, तो इस तरह से आप फिर इनको पत्तियों को पानी में डुबो के इनकी जड़ अच्छी तरह से भीगनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से। तो ये मेरे को काफ़ी सारे जो है मम्मी ने ला दिए थे तो बनाने के लिए, तो मैंने इन सबको ही डुबो दिया था इसमें। ऐसी इसी तरह से अभी कटिंग करूँगी मैं इसकी। और जो है आपको इसको 15-20 दिन के लिए इसमें ऐसे ही छोड़ देना है और रोज़ पानी बदलना है इसका। तो उसके बाद क्या होता है कि इसमें जड़ आनी शुरू हो जाती है छोटी छोटी सी। आप देखेंगे इस तरह से वाइट वाइट सी जड़ आने लग जाएगी जब आपके इसमें, ये देखिए वाइट वाइट से इस तरह से जड़ें आने लगेंगी, तो इसका मतलब अब ये रेडी है। इसको अब हम जो है गमले में डालने के लिए तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ले लेंगे। फिर आप अपनी पसंद का कोई गमला ले लीजिए। देखिए मैंने ये वाला लिया है और ये काफ़ी पुराना है, तो इसको मैं जो है बड़ा वाला ले रही हूँ। और पानी ले लीजिए। अब आपको सिंपल सा क्या करना है, इस गमले में थोड़ा सा आपको पानी डालना है और इसके बीचों बीच आपको ये जितनी भी आपकी पत्तियां थी जिनमें जड़ें निकल गई हैं, इन सबको लेके इस तरह से। मैं आपको बता दूं कि आप इसको ज़्यादा ना डालें क्योंकि ये बहुत जल्दी फैलना शुरू हो जाता है, तो आपको फिर ऐसा लगेगा कि ये तो इसमें स्पेस ही नहीं है, क्योंकि आप इसमें कम डालेंगे तभी उसको और ज़्यादा फैलने के लिए जगह मिलेगी और ये बहुत ज़्यादा बन जाएंगे। तो इसलिए आपको इसमें थोड़ा सा ही डालना है। देखिए मैं इतना भी डाल देंगे ना आप तो ये 1.5-2 महीने में पूरा गमला भर जाएगा। बस आप इस पर रोज़ पानी डालते रहिए और याद रखिए कि moneyplant है तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है और धूप में इसको बिल्कुल भी नहीं रखना है। इसको जो है जितना आप हो सके छाँव में रखें, अंदर रूम में रखें, बालकनी में रखें, जहाँ पे धूप ना आती हो, तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ज़्यादातर इसमें खाद की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो सिर्फ पानी में ही बहुत अच्छे से हो जाता है। मेरी कैंची एक्चुअली टूटी हुई है तो ये काम नहीं कर रही है अभी। तो बस अभी मैं आपको सैंपल दिखा रही हूँ किस तरह से ये बनेगा। तो ये देखिए, बस आपको इतना सा ही जो है, इतना सा ही आपको ज़्यादा नहीं लगाना है। 8-10 पत्ते आपको जड़ सहित, जिसमें वाइट वाइट जड़ें आने लग जाएं, वो आपको इसमें लगानी है। और मैं क्या करती हूँ कि मेरी एक अजीब सी आदत है, तो मैं जब भी कहीं जाती हूँ बाहर घूमने के लिए तो मुझे पत्थरों से पता नहीं क्या प्यार है। तो ये देखिए मैं हर जगह से पत्थर कलेक्ट करके ले आती हूँ और इस तरह से इनको आप धो लें अच्छी तरह से। तो मेरे पास बहुत सारे हर जगह के पत्थर होते हैं याद के तौर पे। तो जैसे ये देहरादून से और मैं नैनीताल गई थी वहाँ से, तो मैं इनको लेके आई थी। तो मैं भी आपको दिखाती हूँ। तो मैं क्या करती हूँ, इन पत्थरों से इसको सजा देती हूँ तो ये और भी खूबसूरत लगता है। ये देखेंगे आप, तो मेरे सारे गमलों में जो है पत्थर आपको मिल जाएंगे। अलग अलग जगह से जो है मैंने पत्थर कलेक्ट किए हुए हैं। मैं कहीं भी जाती हूँ तो वहाँ के पत्थर ज़रूर उठा के लाती हूँ। मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे ऐसा लगता है जैसे हर स्टोन जैसे कुछ कहता है। मुझे पता नहीं क्या इनसे प्यार है। मैं देखिए कुछ भी नहीं है बट <laughs> मुझे इन्हें कलेक्ट करना बहुत पसंद है और मैं लेके आती हूँ। और अपने घर में मैंने एक इससे DIY भी बनाया है पिंटरेस्ट से देख के, तो बहुत सुंदर लगता है। अब मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि ये कैसा लग रहा है। और बस आपको ऐसे ही रहने देना है। ये देखिए, ये कुछ इस तरह से।
ये देखिए आप, अब ये कुछ इस तरह से लगेगा और धीरे धीरे आप देखेंगे जब इसके पत्ते बढ़ने शुरू हो जाएंगे तो आप इसमें से थोड़े थोड़े पत्ते, ये पत्थरों को कम कर दीजिएगा। इसको जगह है जो फैलने की देनी है हमें, और ये धीरे धीरे जो है फैलना शुरू होगा। बहुत सुंदर, इतना गहरा हो जाएगा ये। अब ये हमने बना लिया है ना, तो मैं आपको दिखाती जाऊंगी कि कितने दिनों में ये कैसा हो गया है। अच्छे से पानी डाल दें इसमें। तो इसमें मैंने पत्थर धोए थे तो इसलिए ये पानी थोड़ा ऐसा हो गया है। तो ये देखिए, बस आपको ऐसे ही छोड़ देना है। पत्थर ना हो तो कोई बात नहीं, ये तो ऐसे भी बहुत सुंदर लगते हैं। तो बस अब ये धीरे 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 आप देखिएगा 1.5 से 2 महीने में ये पूरा भर जाएगा, तो बहुत सुंदर लगेगा ये। तो इसी तरह से बस आपको बनाना है और अपने घर में छाँव वाली जगह में आपको इसको रखना है। तो आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी बहुत सुंदर बन जाएगा। I am sorry, आज तो मैं ऐसे ही बना रही हूँ बस इसको जल्दी से। तो ये देखिए, ये तैयार है हमारा moneyplant. तो इसी तरह से बनेगा और जितनी चाहे आप बनाइए, इसमें तो पता नहीं कितने बन जाएंगे। और अभी तो मुझे बहुत जल्दी है क्योंकि मैं बस रेडी होने वाली हूँ और वेट कर रहे हैं कि हमें देहरादून के लिए निकलना है। और देहरादून में बहुत सुंदर सी ब्लॉगिंग आपके लिए करके स्पेशल वीडियो बनाने वाली हूँ होली की, और दिखाऊंगी आपको जो मेरा होम टाउन है वो कैसा है और कितने प्यारे प्यारे लोग हैं वहाँ पे। मेरी फैमिली मेम्बर्स बहुत अच्छे हैं, तो सबसे मिलवाऊंगी आपको। तो चलिए एंजॉय कीजिए अपनी होली। तो यहीं पे आज की वीडियो समाप्त करती हूँ, और कुछ अगर आपको हेल्प चाहिए हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा।